Really, I'm pissed, man.
I'm really pissed.
I'm really pissed.
तो ये वीडियो मैंने बनाया था आज से लगभग एक से डेढ़ महीने पहले। वो क्या थी? वो ये थी गाइस कि जजेस ने शेप को तरजीह दी, एक हार्डर, ग्रेनियर और मोर कंडीशन बॉडी बिल्डर्स के आगे शेप को प्रेफर करा गया। हार्डी हो, बिग रैमी हो, शॉन क्लाइड हो या निक वॉकर, जजेस ने अपना रुख पूरी तरह से एस्थेटिक्स पर कर दिया। उन्हें फर्क नहीं पड़ा था कि आप कितने ज़्यादा ग्रेनी हो, कितनी ज़्यादा कंडीशन होल्ड कर रहे हो, कितनी ज़्यादा सेपरेशन होल्ड कर रहे हो। अगर आपके पास एस्थेटिक्स हैं, आपका शेप अच्छा है, तो आपकी कंडीशनिंग अगर सिर्फ डिसेंट भी होगी तब भी यू विल बी प्रेफर्ड। जितनी ये बात अजीब लगती है उतनी इसमें सच्चाई भी है, क्योंकि यही हमने देखा है लास्ट के कुछ शोज में। और हालांकि डेरेक नहीं जीते लास्ट ईयर, बट बहुत ज़्यादा करीब तो थे जीत के। और अब डेरेक के पास उन सब चीज़ों के साथ साथ एक ग्रेट फैन फॉलोइंग है, एक बेटर ब्रांड एम्बेसडर बनने की कैपेबिलिटी, पॉलिटिकली प्रॉफिटेबल है, ये सब चीज़ें तो हैं ही। साथ ही Derek on and off Hany Rambod के साथ ट्रेन भी कर रहे हैं, जबकि हार्डी, हार्डी तो अभी तक मूव भी नहीं हो पाए। It's more like everything is moving into Derek's direction. So अगर हम लोग सोचते हैं कि हार्डी रिटेन कर लेंगे टाइटल, तो we all are making a big mistake और जजमेंट, क्योंकि बॉस रीजनिंग के लिए यही वीडियो दोबारा देख लो, बहुत अच्छे से सारे ही डॉट्स कनेक्ट हो जाएंगे। एक से डेढ़ महीने पहले मैंने ये बात आप लोगों से बोल दी थी, जिसमें बहुत सारे लॉजिक्स इन्वॉल्व थे और रीजनिंग आप लोगों के साथ शेयर करी गई थी। और आज आप लोग खुद देख लो क्या हुआ है, व्हाट आर द रिजल्ट्स। सिर्फ ओपन में ही नहीं, 212 में भी 2021 हैज रिपीटेड इटसेल्फ, जहां पहले शॉन को एक much harder, much grainier, way way condition और मच कंडीशन फिजिक को पहले डेरेक ने बीट करा था एक सॉफ्टर फिजिक के साथ शेप के बेस पर। वहीं इस बार शॉन को बीट करा कियॉन पियर्सन ने। नाउ दोनों ही बार कियॉन और डेरेक अच्छे कंडीशन थे, ग्रेट शेप्स कैरी कर रहे थे, बट चैंपियन, चैंपियन को आपको बीट करना होता है उसके गेम में। You have to knock off the champion,
I did. I had Hadi winning the prejudging. Look, <clears throat> you have a Mr. Olympia who doesn't have an ab shot, um, which is odd. He's got the best back, best. I actually have Hadi as having a, a better back lat spread than him. Stand and relax, phenomenal. Front double bicep, phenomenal. Um, back shots, phenomenal. But just when I when he was standing next to Hadi all the time, I just thought that Hadi had a little bit more completeness and polish everywhere and always in prejudging and finals to be able to get, like, if I'm a judge, like, you know what, he's a better bodybuilder yesterday and today.
not even slightly guys. और आप देख रहे हो इस डिसीजन पर मैनी लेजेंड्स वर पिस्ड ऑफ। चलो मैं जज नहीं हूँ, कोई भी यूट्यूबर भी जज नहीं है, आप भी नहीं हो। क्या ये लेजेंड्स, क्या समीर बेनौत एक लेजेंड, एक मिस्टर ओलंपिया चैंपियन, क्या क्रिस असीतो, इनको भी कुछ नहीं पता, कुछ नहीं दिखता। अब हर बात से पहले मैं एक बात क्लियर करना चाहूँगा कि अविरल भाई के नाम से जो चैनल है आप उनको तो जानते ही होंगे, राइट? उनका एक वीडियो आया था प्री जजिंग के बाद कि एवरीवन वॉज शेडेड, जबकि I disagreed with this thing. अब आप ये देखो,
Everyone was a little off. Yeah. No one was at their best, including Hadi from behind.
The lighting was remarkably off.
Everybody's a little bit off yesterday, and we expected them to come back better today. I think Samson came back better.
I didn't really see the improvement in Derek though. That's why I was kind of shocked. I was shocked that I was shocked that he won, really.
सारे लेजेंड्स जो वहाँ पर अवेलेबल थे, इवन ये सारे लेजेंड्स भी गाइज यही बोल रहे हैं, क्रिस असीतो, समीर बेनोट, डेव पलम्बो, इन सबका ही यही कहना है कि हर कोई ऑफ था, लाइटिंग तो ख़राब थी बट सभी ऑफ भी थे प्री जजिंग में। अब I don't know उनको क्रेडिट कैसे लगे, क्योंकि मुझे तो बिल्कुल नहीं लगे थे ये, ना ही जो वहाँ पर थे लोग उनको लगा था। और ये तो काफ़ी लंबे टाइम से बॉडी बिल्डिंग के टॉपिक पर वीडियो बनाते हुए। प्लस मेंबरशिप ज्वाइन करने का ऑप्शन अवेलेबल हो गया है, मीनिंग अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो, ये कंपलसरी बिल्कुल भी नहीं है गाइस, क्योंकि आप लोग मेरे वीडियोस को देखकर इतना प्यार देते हो, वो भी एक बहुत बड़ी चीज़ है। बट अगर आप और भी सपोर्ट करना चाहते हो इस चैनल को, तो बेस्ट तरीका है मुझे सपोर्ट करने का मेंबरशिप ज्वाइन करके। तो जो भी फिजिक कंपेरिजन वीडियोस आएंगी फ्यूचर में इस चैनल पर, वो आप स्पेशल मेंबर्स के रिकमेंडेशन पर ही आएंगी। तो ये एक रीज़न है आपके पास इस चैनल को ज्वाइन करने का। बाकी if you just want to support me and support the channel, वो एक अनदर रीज़न है। So thank you to all of you. Thanks to उन सभी व्यूअर्स को जो भी मुझे सुपर लाइक सेंड कर रहे हैं, आप ही की सपोर्ट से ये चैनल चल रहा है। सो एनीवेज गाइज, इससे पहले, इससे पहले भी आई सेड कि आईएफबीबी एक ऑर्गेनाइजेशन है और हर काम की तरह जैसे आपका अपना बिजनेस होगा, आपके पेरेंट्स का बिजनेस होगा, हर एक काम का सबसे पहला बेसिक रूल क्या होता है, वो यही होता है guys, to make the profit. और अपने काम को आप प्रमोट कैसे करते हो? जो स्मॉल बिजनेसेस होते हैं बट ग्रो करना चाहते हैं वो पैम्पलेट वगैरह बंटवाते हैं। जो बड़े बिजनेसेस होते हैं और आजकल तो स्मॉल भी, वो यूट्यूब पर ऐड चलवाते हैं, टीवी पर ऐड चलवाते हैं वगैरह वगैरह। नहीं तो आप खुद बताओ, प्री जजिंग में डायरेक्ट के लेग्स उनकी अपर बॉडी के कंपैरिजन में क्या आपको डिस्प्रपोर्शनेट स्मॉलर नहीं लग रहे थे? Guys please for once shape को या बायस होने को भूल जाओ, बी लॉजिकल, बी रीजनेबल। इतनी मैच्योरिटी से सोचो कि गलत अगर आपको खुद लगे कि आप हो तो उसे एक्सेप्ट करने में आपको दिक्कत ना हो। और अगर लेग्स के डिस्प्रपोर्शनेट होने से फर्क नहीं पड़ता गाइस, तो बॉस ये बताओ क्यों हर साल ब्रैंडन करी को यही फीडबैक मिलता है कि आपके लेग्स आपकी अपर बॉडी को मैच नहीं करते? क्यों निक वॉकर को आर्नोल्ड क्लासिक में एक सुपीरियर शेप और less condition body builder Samson Dauda ने डिफीट का सामना करवाया जजेस से, और फीडबैक में निक को बोला गया कि आपकी क्वाड्स कम है, आपकी क्वाड्स अपर बॉडी को मैच नहीं कर रही। जब निक एक्सट्रीम लेवल पर पील्ड थे, ऐसे श्रेड्स स्टेज पर डेकेड्स बाद देखे गए थे जैसे निक लेकर आए थे आर्नोल्ड क्लासिक के स्टेज पर।
What were you pissed off about Samir Bannout, Mr. Olympia?
You know me, I'm gonna tell you like it is. But when I came here, I was in a state of shock because I didn't expect that Hadi to make such a great improvement. He came in bigger and harder. He was super hard.
So you liked the way Hadi looked.
Well, yeah, I mean, look, I love Lunsford. He's my buddy. And I told him that he would win and he would slam dunk win. But when I saw the changes, I, I thought really Hadi won. Yes, you know, based on the prejudging, he won by landslide.
So these are not biased people. ये तो एब्सोल्युटली वो लोग हैं जो शो से पहले खुद डेरेक लंसफोर्ड को सपोर्ट कर रहे थे उनकी इंप्रूवमेंट्स देखकर, बट हार्डी ने इन तक को अपनी इंप्रूवमेंट से, अपने मसल हार्डनेस से सरप्राइज कर दिया और अपनी ओपिनियन को चेंज करने पर मजबूर कर दिया।
No one guys, not even me, कोई भी ये नहीं बोला कि डेरेक खराब थे, बल्कि मैं खुद बोलूँगा कि डेरेक 100% खुद को पुश करके आए थे, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स के साथ आए थे। उनकी बैक, ग्लूट्स, हैमस्ट्रिंग्स सब इंप्रूव थे, इवन बाइसेप गाइस वो तक पहले से बेटर थे, बट हाडी चूपन उसके बाद भी उनसे बहुत इंप्रूव थे। अगर आपको 20 से 15 के बीच का जो गैप है वो कवर करना है तो उसके लिए टाइम तो लगना है, राइट। और डेरेक जिस तरह से इंप्रूव कर रहे हैं, जिस तरह से उनकी बॉडी रिस्पॉन्ड कर रही है कई मसल ग्रुप्स में, उससे तो उन्हें अभी और टाइम लगना था उस ग्रेनीनेस को लाने में, उस कंडीशनिंग को, मसल हार्डनेस के गैप को कवर करने में। और जब ऐसा होता तो no one would have raised any question. Derek tried his best, but हम सबके, हर किसी के पीडीज पर या नॉन पीडीज पर कुछ मसल ज़्यादा फास्ट रिस्पॉन्ड करते हैं और कुछ टेक्स टाइम। वहीं डेरेक की इंटायर बैक बहुत फास्ट रिस्पॉन्ड करती है और इसीलिए उनके फ्रंट और बैक में आपको एक ह्यूज डिफरेंस दिख जाएगा। और ये तो आप सब अग्री करोगे, राइट। तो अब इसी चीज़ से एक दूसरा पॉइंट, अगर डेरेक की फ्रंट टू बैक में एक ह्यूज डिफरेंस था जो कि ऑलमोस्ट सब डेरेक को जो सपोर्ट कर रहे हैं वो भी बोल रहे हैं कि डेरेक के back shots were fire very superior, तो बस आप खुद अग्री कर रहे हो कि डेरेक के back was way superior than his front. तो वो एक बैलेंस कहाँ गया, which is the staple of body building. पहले तो आपने अपर बॉडी और लोअर बॉडी के बैलेंस को इग्नोर करा, फिर आप फ्रंट टू बैक की कंडीशनिंग में जो इतना ह्यूज गैप है, जो इतना ज़्यादा डिफरेंस है, आपकी खुद की बैक आपके फ्रंट को बीट कर रही है। जैसे हम एरिन बैंक्स को हमेशा बोलते थे, बोलते थे राइट, कि उनकी बैक उनके खुद के फ्रंट को मैच नहीं करती। तो ये तो हर डिवीजन में है, आपका वो फ्लो, आपका वो बैलेंस फ्रंट टू बैक कहाँ था? आपकी बैक 100 लेवल पर थी और आपका फ्रंट 35 पर, तो 70 टू 100 तो समझ में आता है, इवन 60 टू 100 भी, बट इतना बड़ा गैप कितनी बार तो जजेस ने खुश होकर बिना चूज करने का रीजन ये बोला है कि फ्रंट की कंडीशनिंग और बैक की कंडीशनिंग मैच कर रही थी, तो ये भी चीज़ नहीं थी यहाँ पर। तो बस कितने सारे जेन्युइन और लॉजिकल रीजन हैं, कितने सारे, और समझदार एक लॉजिकल पर्सन, एक अनबायस्ड पर्सन जो सिर्फ एक फैन बॉय नहीं है, वो रिलेट करेगा और समझेगा, और जिसको नहीं समझना बॉस तो उसके सामने तो डायरेक्ट खुद आकर बोल देंगे तब भी वो नहीं समझेगा।
Right? The whole you gotta knock the champ off and he's gotta come in off, you know, like that's fine. Stick to that rule. Hadi wasn't off to lose.
तो यहाँ पर सर्जियो ओलिविया जूनियर ने एक बहुत अच्छा पॉइंट रेस करा कि चैंपियन, चैंपियन को आपको नॉक ऑफ करना होता है। ऑलमोस्ट सभी की ये ओपिनियन थी कि ऐसा नहीं हो रहा था। नाउ आई एग्री 100% कोई भी नहीं था, ना हैडी ना डेरेक ना Samson, but even then guys Hadi was way ahead इस पॉइंट पर। एंड फिर हार्डी इस तरह से लास्ट में जो चले गए थे उस चीज़ को भी लेजेंड्स ने एक तरह से जस्टिफाई करने की कोशिश करी बाय रिलेटिंग टू दैट कि जब भी ऐसा होता है तो कई बार पहले भी कई बॉडी बिल्डर स्टेज से जा चुके हैं। So Hadi Choopan was 100% robbed, Shaun Clarida was 100% robbed. In fact जो भी लोग बोल रहे हैं कि शॉन क्लाइडा का गट पहले से ज़्यादा विजिबल था, वो लोग बैठकर फुटेज देखें पूरी अच्छे से और देखें कैसे क्यॉन पियर्सन का भी गट कितना ज़्यादा विजिबल हो रहा था ब्रीथ आउट करते टाइम, प्लस क्यॉन के तो आप एप्स भी देख सकते हो कैसे डिस्टेंटेड से हैं, कैसा मिड सेक्शन है। और वहीं इस पॉइंट से ये याद आया कि डेरेक के तो एप्स ही नहीं थे, मतलब उनका मिड सेक्शन काफ़ी वियर्ड सा हो रहा था एप्स एंड थाइस पोज में, उन्हें वैक्यूम करनी पड़ रही थी।
जबकि हाडी हाडी चुपन का मिड सेक्शन देखो, he was on fire guys. So yes, Hadi Choopan was robbed 100%। और एक बहुत बड़ा रीजन इसका which I can relate to is business. बहुत ज़्यादा ये डिसीजन एक बिजनेस ड्रिवन है मेरी ओपिनियन में। हाडी चुपन पॉडकास्ट अटेंड नहीं कर सकते, हाडी चुपन गेस्ट पोजिंग नहीं करते, हाडी चुपन इंग्लिश नहीं बोल सकते, और एक और ईरान वाला एस्पेक्ट है, बट उस पर मैं अभी नहीं जाऊंगा क्योंकि ये चीज़ें मुझे दूर रखनी है इस चैनल से। सो एनीवेज, आप लोगों को भी आई वांट टू से कि प्लीज़ I know आप बहुत स्मार्ट हो, एजुकेटेड हो, मैच्योर हो, जो भी इस स्पोर्ट को फॉलो करते हो, तो प्लीज़ लास्ट कुछ वीडियोस में मैं देख रहा हूँ रिलीजन को लेकर, कंट्री को लेकर काफ़ी लड़ाइयाँ हो रही हैं लोगों की कमेंट सेक्शन में, अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करी जा रही है। तो बॉस आप प्लीज़ समझो इस बात को और ऐसी चीज़ों को इस चैनल से दूर रखो, नहीं तो ना चाहते हुए भी मुझे आपको रिमूव करना पड़ेगा। आप सेंसिबल हो तो वैसे साउंड भी करो, इन चीज़ों को मत लाओ, प्रोग्रेस की तरफ देखो, अपनी तरक्की की तरफ देखो। ये रॉबरी जो भी हो रही है स्पोर्ट में, एथलीट्स की तरफ से नहीं, जजेस और ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हो रही है। बाकी हर एक एथलीट ट्राई तो यही कर रहा है जिसके भी गोल्स हैं वो इंप्रूव करने का। सो आप भी उस चीज़ पर ध्यान दो, work hard, really really hard, grind hard. और हार्डी ने भी रिसेंटली ही बोला है कि 2024 आई एम कमिंग। कल का दिन उनका बहुत ही खराब गया होगा, किसी का भी जाएगा गाइस, उनको हारने के साथ साथ ये भी बहुत ही स्ट्रांग फीलिंग थी कि उन्होंने अपनी कंट्री को let down करा है, डिसअपॉइंट करा है। बट यही पहचान है एक चैंपियन माइंडसेट की, आप टाइम तो लेते हो जहां पर भी रिक्वायर्ड होता है, but you come back even harder. So Hadi ने बोला है 2024 में वो आ रहे हैं वापस और कल के जख्म को उन्होंने हील करने का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है एंड चैंप हमें जिम में ट्रेन करते हुए दिखाई दिया, उसी इंटेंसिटी से ट्रेन करते हुए। So Hadi, I have no doubt कि इस साल अब हार्डी आग लगा देंगे खुद को इम्प्रूव करने में, कुछ इस तरह का खुद को एक्सट्रीम तक पुश कर देंगे। वैसे तो हार्डी हमेशा स्टेज पर स्ट्रांग आए हैं, मैं शायद कोई ऐसा टाइम नहीं ढूंढ पाऊंगा जब मैंने हार्डी को लैक करते हुए देखा था। इनफैक्ट टाइटल तो इनको 2019 में ही मिल जाना चाहिए था, but that has been a very big controversy. So anyways, अब यहाँ से हार्डी क्या कर सकते हैं, क्या लगता है हार्डी का फ्यूचर? वेल, हार्डी के साथ बिग रैमी जैसी कोई इंजरी नहीं है, ये बहुत ही अच्छी बात है, या फिर नर्व डैमेज का इशू नहीं है। He is sound and healthy, ना ही ब्रैंडन की तरह से डिसप्रपोर्शनेट या फ्यूल लूज करते जा रहे हैं हार्डी। तो एब्सोल्युटली अनडिनाइबल है कि एक भाई जैसे कोच के साथ, हैनी रैम्बोर्ड के साथ हार्डी चुपन इंसेन इंप्रूवमेंट के साथ रिटर्न नहीं करेंगे। बट अब I really find it hard कि हार्डी उस टाइटल तक पहुंच पाएंगे। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल एक सिनेरियो लगता है मुझे ये, एंड इसलिए नहीं कि हार्डी चुपन में वो चीज़ नहीं है, उनमें वो बात नहीं है, या मैं उनमें बिलीव नहीं करता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है गाइस, बल्कि इसलिए क्योंकि फर्स्ट थिंग, जजेस आर मोर शेप सेंट्रिक। ये लास्ट 2 सालों से सिर्फ ओपन डिवीजन में नहीं बल्कि हर एक डिवीजन में, इवन प्रो शोज तक में देख चुके हैं हम लोग इस चीज़ के बारे में। और अब नेक्स्ट ईयर डायरेक्ट और इंप्रूव होंगे, इनके आर्म्स, इनके चेस्ट, इनकी कंडीशनिंग भी ओवर द टाइम इंप्रूव करती जाएगी। जिस तरह का माइंडसेट है डायरेक्ट का, ही जस्ट नीड्स टाइम, और शेप तो इनके पास ऑलरेडी है ही। सो अभी जजेस ने इन्हें प्रेफर करा है तो और भी ज्यादा इंप्रूव derek lunsford से, डायरेक्ट के शेप से, एक शेप सेंट्रिक जजेस के माइंडसेट को होने से Hadi can not battle and win. और ये चीज़ निक वॉकर के साथ भी आएगी अब गाइस, क्योंकि अब शेप को आप इतना प्रेफर कर रहे हो तो I think मेरे हिसाब से अब बेकार है इतना ज़्यादा हार्डवर्क करना, इतना ज़्यादा पील्ड होकर आना कि आप स्टेज पर खड़े भी नहीं हो पा रहे हो, आपका डिहाइड्रेशन का, आपका बहुत ज़्यादा अपनी हेल्थ को रिस्क पे कर रहे हो। ऐसे पुश करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आपको कंडीशनिंग एक डिसेंट ही लानी चाहिए I think, और आपका शेप अच्छा नहीं है तो आपको कम्पीट ही नहीं करना चाहिए। तो Hassan Mustafa, Hadi Choopan, Nick Walker, I think अब कोई फायदा नहीं है क्योंकि अगर शेप ही प्रेफर कर जाने तो मैन आपका शेप नहीं है और इस चीज़ से आप फाइट नहीं कर सकते। यस, जेनेटिक्स को आप एक्सट्रीम लेवल तक पुश कर रहे हो, बट हार्डवर्क, हार्डवर्क से आप जेनेटिक्स को चेंज नहीं कर सकते। और ये चीज़ इन लोगों को फेस करनी पड़ रही है। They are working really hard in the gym, they are pushing themselves to the extreme. उसके बाद भी क्या होता है, आप कंडीशन जो नहीं आया एथलीट, जैसे samson dauda हो गए, andrew jacked हो गए, derek lunsford हो गए, आप उनको चैंपियन बना रहे हो, बल्कि जो एक्सट्रीम तक पुश करके आ रहा है, जो अपने जेनेटिक्स से फाइट कर रहा है, आप उसको चांस नहीं दे रहे, आप उसे नहीं चूज कर रहे हैं जो ग्रेनीनेस ला रहा है, जो मसल मैच्योरिटी ला रहा है। अब गाइस मसल क्वालिटी, आप जानते हो क्वालिटी मसल क्या होता है, राइट? वो चीज़ जो लेके आ रहा है उसे चांस देना चाहिए, उसे पुश करना चाहिए, वो डिजर्विंग है मेरी ओपिनियन में। बाकी आप जो सोचते हो आपकी ओपिनियन है, and that could be right too, but मैं अपनी ओपिनियन दूं तो मेरे हिसाब से अब इन लोगों को इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी चाहिए, बिकॉज रिजल्ट तो क्या ही आने हैं। सो अब अगर सेकंड थिंग की बात करूं तो popularity, business point of view से it is all a popularity contest. हर एक चीज़ पॉपुलैरिटी कॉन्टेस्ट है गाइस, मानो या फिर ना मानो। आपके पास स्पॉन्सर्स कब आते हैं? जब आपके सब्सक्राइबर्स होते हैं, फॉलोवर्स होते हैं, जब आप कनेक्ट होते हो लोगों से, आप पॉडकास्ट अटेंड करते हो, आप उनको प्रमोट कर सकते हो। क्या हार्डी इन इंग्लिश ब्रांड्स को प्रमोट कर सकते हैं, वो भी बेटर देन करंट चैंपियन? क्या हार्डी उस तरह से फैंस से कनेक्ट कर सकते हैं? क्या हार्डी इतने पॉडकास्ट अटेंड कर सकते हैं जहां अभी भी English is the language that is being used in majority like 90%? क्या हार्डी उस तरह से आईबीबी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं? सो इन सब के जवाब आपके पास खुद हैं, मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है। और थर्ड पॉइंट और एक बहुत ही बड़ा रीजन जो हार्डी ने इमोशंस में आके इन्हें दे दिया, वो है स्टेज से इस तरह से जाकर जब ब्रैंडन ने, बॉब ने, डेरेक ने उन्हें रोकने की कोशिश तक करी। अब यस, हार्डी ने अपॉलोजी मांग ली थी, बट क्या हार्डी चुपन माफ करे जाएंगे? क्या बिग रैमी को माफ करा गया था? रीजन कुछ भी होगा, ये ऑर्गेनाइजेशंस आपको अनप्रोफेशनल बोलने में देर नहीं लगाती। अब आप एक बात बताओ, अपनी कंपनी में आप में से जो भी लोग नौकरी कर रहे होंगे, जॉब कर रहे होंगे, एक बार भी आप बिना बताए छुट्टी ले लो या फिर किसी मीटिंग से बिना बताए चले जाओ, क्या उसके बाद बार बार नहीं होती? फिर चाहे आप उसकी तभी बैठकर माफी क्यों ना मांग लो, अपनी गलती क्यों ना मांग लो, क्यों जब भी आपको बॉस से कुछ भी चाहिए होता है, चाहे इंक्रीमेंट हो, सैलरी बढ़वानी हो या फिर इवन कुछ छुट्टियां, बॉस उस चीज़ को बार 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 आपके मुंह पर नहीं लाता। और ये चीज़ ऑलमोस्ट 99% केसेस में ट्रू है। सिर्फ 1% लोग होंगे जो एक्चुअल में फॉरगिव एंड फॉरगेट करने वाला दिल रखते हैं, और ये दिल सबके पास नहीं है बॉस, सबके पास तो बिल्कुल भी नहीं। आई होप गाइस वीडियो आपको पसंद आया हो। पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो, इंस्टा पर फॉलो कर दो। Thank you, bye bye.